नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशा और आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पे। तो आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूं भरवे करेले की रेसिपी। तो आज मैं दिखाऊंगी आप सबको कि bharwa karela किस तरह से बनाया जाता है, जो बहुत ही कम समय में और आसानी से बन जाता है, बहुत ही टेस्टी बनती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए, ताकि मेरी कोई भी वीडियो लेटेस्ट नेट नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो करेला के भरुआ बनाने के लिए हमें सबसे पहले करेला लेना होगा। तो ये हमने ले लिए हैं करेले, 500 ग्राम करेला ये। और इस करेले को हम क्या किए हैं तो इसका छिलका उतार दिए हैं ऊपर से, हल्के हल्के इस वाले छीलू के सहायता से आप हल्का हल्का छिलका ऊपर का उतार दे। और इसके बाद इसमें बीच में हम चीरा लगा लिए, इस तरह से कट कर लिए इसको। और इसको नमक मिला के इसमें और कम से कम 1 घंटे के लिए इसको ढक के रख दे नमक मिला के, इससे इसका कड़वाहट निकल जाती है। तो इसको मैंने 1 घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे नमक में डाल के। तो इस तरह से आप देख सकते हैं इसमें पानी भी निकल आया है। और अब इसको क्या करेंगे, हम अच्छे से धो लेंगे और धोने के बाद इसको बॉयल करेंगे। और ये हम ले लिए हैं प्याज, ये 7 प्याज है मीडियम साइज का। इसमें प्याज थोड़ी ज्यादा लगती है मसाले, तो इसलिए हम ये प्याज ले लिए और ये मसाले हैं। तो सबसे पहले इसको हम धो लेते हैं और धो करके इसको उबालेंगे। तो हमने सारे करेले को धो लिए हैं और धो के अब हम क्या करेंगे, एक सॉसपेन में पानी लेंगे और पानी में इस करेले को डाल देंगे। इस तरह से सारे करेले को डाल देंगे और इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक डालने से ये अच्छे से उबलेगा। जब उबालेंगे नमक डाल के तो ये अच्छे से पक जाएगा सही से और कड़वाहट भी इसकी निकल जाएगी। तो इसमें हम 1 चम्मच नमक डाल रहे हैं और इसको अब क्या करेंगे, हम ढक देंगे और ढक करके इसको उबालेंगे हम। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको उबालना है ढक करके। जब तक ये हमारा करेला बॉयल हो रहा है तब तक हम चलिए इधर प्याज को कट कर लेते हैं। तो प्याज को हम इस तरह से कट कर लेंगे, थोड़ा मोटे मोटे ही कट कर लेंगे क्योंकि इसे हमें ग्राइंड करना है, इसका मसाला तैयार करना है। तो इस तरह से हम सारे प्याज को कट कर लेंगे। तो लीजिए हमने सारे प्याज को कट कर लिया। अब इसको डालेंगे ग्राइंडर जार में और इसको पीस लेंगे हम। इस तरह से हम डाल करके इसको अब हम चला लेते हैं, पीस लेते हैं। तो लीजिए हमने प्याज को ग्राइंड कर लिया है। अब इधर जब तक हमारा करेला बॉयल हो रहा है तब तक हम क्या करते हैं, इसके लिए स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग तैयार करने के लिए हमने गैस पे कढ़ाई डाल रखी है और कढ़ाई मेरा गर्म हो चुका है। इसमें हम डाल दिए हैं तेल। तेल मेरा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हींग और इसके साथ हम इसमें ये प्याज जो ग्राइंड करके रखे हैं उसको हम इसमें डाल देंगे।
तो लीजिए, हमने सारे प्याज इसमें डाल दिए। अब इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे हम मसाले। तो मसाले में हम लेंगे ये 2 चम्मच धनिया पाउडर और 1 चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर और इसके साथ ही हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं क्योंकि करेला में ज़्यादा मिर्ची अच्छा नहीं लगता है, इसलिए थोड़ा कम ही डालें। और इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच सब्जी मसाला और इसके साथ ही जाएंगे ये इसमें आधा चम्मच गरम मसाला। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कस्तूरी मेथी, जिसको हम क्रेश करके डालेंगे। अब इसमें डालेंगे हम थोड़ा सा नमक। नमक हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि नमक हम करेले में भी डाले हैं, तो इसमें थोड़ा ही नमक डालेंगे। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे और इसको 5-7 मिनट तक लो फ्लेम पे मसाले को तैयार कर लेंगे, भून के अच्छे से पका लेंगे। तो 5 मिनट हो चुके हैं और मसाले मेरे तैयार हो रहे हैं। इसमें हम डाल देंगे 1 चम्मच अमचूर पाउडर, क्योंकि खट्टा की जरूरत होती है इसमें, करेले में कड़वी होती है थोड़ी सी, इसलिए हम इसमें अमचूर पाउडर मिला रहे हैं। आप चाहे तो नींबू का रस या खटाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें। अब इसको अच्छे से चला के और गैस को हम ऑफ कर देते हैं। मसाला मेरा तैयार है और इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में ठंडा होने के लिए, ताकि हम करेले के अंदर इसको भर पाए। तो गैस का फ्लेम हम अब बंद कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में। तो ये हमने मसाला भी तैयार कर लिया। मसाला को प्लेट में निकाल करके इसको ठंडा कर लिया और मेरा करेला भी बॉयल हो चुका है। अब हमें क्या करना है, तो करेला का जो बीज है उसको निकाल करके और इसको ये मसाले में मिला लेना है। इस तरह से हम सारे बीज निकाल करके इसको खाली कर देंगे, तभी इसमें मसाला एडजस्ट हो पाएगा। तो इस तरह से देखिए आप, सारे बीज हमने निकाल दिए हैं और इसको इसमें सारे बीज, सारे करेले में से इसी तरह से सारा बीज निकाल करके और मसाले में मिला देंगे इसको हम। तो लीजिए, हमने सारे बीज निकाल करके मसाले में मिला दिए हैं। अब इसको इसका स्टफिंग हम करेला में भरेंगे। इस तरह से इसको भर लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपको भरना है करेले में। इसी तरह से हम सारे करेले में भर लेंगे। तो इसी तरह से हमने सारे करेले में स्टफिंग भर के तैयार कर लिया है। चलिए अब इसको फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया और तेल को पूरा ही हीट करना है, बहुत ही ज्यादा गर्म करना है इसको। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे करेले। तो अब हम इसको पलट लेते हैं इस तरीके से, सारे करेले को हम पलट लेंगे।
सारे करेले को हमने पलट दिया। इसी तरह उलट पलट करते हुए हमें चारों साइड से एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेना है इसको। तो सारे करेले अब अच्छे से पक चुके हैं और फ्राई भी हो चुके हैं। तब हम करेंगे गैस का फ्लेम बंद और इसको निकाल लेते हैं एक प्लेट में।
तो आप देख सकते हैं ये हमारा करेला भरुआ बन के तैयार हो चुका है। इसी तरह से हम भर के इसको तेल में फ्राई करके निकाल लिए हैं। और अगर आप चाहे तो इसको तरी वाला भी बना सकते हैं। जैसे कि ये मेरा मसाला इतना बच गया है, इस मसाले को हम तरी बना लेंगे। कढ़ाई में डाल के, पानी डाल के इसका ग्रेवी बना के और इसमें ये करेला को डाल के तरी वाली सब्जी भी इसकी बहुत अच्छी बनती है, खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।